नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel defence exam paper में। दोस्तों SSC GD का नोटिफिकेशन आ चुका है और आज की इस वीडियो में हम लोग SSC GD के सिलेबस के बारे में डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हम लोग ये समझेंगे कि इसके लिए क्वालिफ़िकेशन क्या होनी चाहिए। तो आप लोग इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और हम लोग इस चैनल पर SSC GD की तैयारी भी करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग देखेंगे, सबसे पहले तो आप ये देखिएगा कि जो SSC GD में वैकेंसी जो आपकी निकली हैं, इसके लिए फॉर्म जो है कब से अप्लाई होना स्टार्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं dates for submission of online application कब से कब तक है। यहाँ पर आपको डेट रखी है दस बारह दो हज़ार बाईस से लेकर उन्नीस एक दो हज़ार तेईस तक आपके फॉर्म जो हैं पड़ेंगे, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे schedule of computer based examination, मतलब आपका जो पेपर होगा वो कब होगा, मार्च 2023 में आपका पेपर होने वाला है, ठीक है। तो अभी से अगर आप देखेंगे तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है, आराम से आपकी तैयारी यहाँ पर बेहतर तरीके से हो सकती है। तो यहाँ पर आपने ये समझा कि पेपर मतलब आपके फॉर्म कब पड़ेंगे और आपका पेपर कब होगा। अब हम लोग यहाँ पर ये देखेंगे कि इसके लिए आपका सिलेबस क्या क्या है, कितनी वैकेंसीज हैं, ठीक है, ये भी देख लीजिएगा एक बार। तो ये हमारे सामने ये नोटिफिकेशन आपका यहाँ पर है, ठीक है, इसको आप देखेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर सबसे पहले आपको दे रखा है पे स्केल, मतलब वेतन वगैरह दे रखा है आपको है कि इक्कीस हज़ार सात सौ से लेकर उनहत्तर हज़ार सौ रुपये तक, ठीक है, ये तो आपको वेतन दे रखा है। वैकेंसीज कितनी कितनी है आप सभी लोग यहाँ पर देख सकते हैं, वैकेंसीज बहुत ज़्यादा हैं। कितनी है टोटल आपकी इन मिला के बन रही हैं छप्पन हज़ार तीन सौ दो वैकेंसी आपकी टोटल बन रही हैं। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरी वाइज जो आपको यहाँ पर दे रखा है कितनी कितनी वैकेंसी आपके यहाँ पर दी गई हैं, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। मेल और फीमेल की आपको यहाँ पर दे रखी हैं। तो छप्पन हज़ार तीन सौ दो वैकेंसी काफ़ी होती हैं, आपको एक पद चाहिए, इसलिए अगर आप लोग अभी से अच्छी तरीके से अपनी तैयारी में लग जाएंगे तो आपको आराम से जो है SSC GD में जॉब मिल सकती है, इसमें कोई आपको समस्या नहीं होने वाली है। तो वैकेंसीज के बारे में हम लोगों ने देख लिया है और इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं। यहाँ पर आप लोग देखिएगा, आपको दे रखा है एज लिमिट, एज कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि 18 से लेकर 23 साल तक, एज ऑन एक एक दो हज़ार बाईस, मतलब एक जनवरी 2022 को आपको हिसाब लगाना है कि जब तक आपकी एज जो है 18 साल हो चुकी हो, ठीक है। और यहाँ पर आप एक और देख सकते हैं, यहाँ पर आपको दे रखा है कि candidate should not have been born earlier than, और लिखा है दो एक उन्नीस सौ निन्यानवे से लेकर एक एक दो हज़ार चार, मतलब क्या है कि इनके इनके बीच का होना चाहिए कैंडिडेट, मतलब इनसे पहले या बाद का नहीं होना चाहिए। तो आपको ये आपको डेट दे रखी है, तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं अठारह से तेईस साल तक के लिए, जिसमें आपको एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं एस सी एस टी को पाँच साल के लिए, ओ बी सी को तीन साल के लिए, और इस प्रकार से आपको यहाँ पर सभी के बारे में दिया गया है, ठीक है। इसे हम जो है Defence Exam Paper के जो आपका Telegram चैनल है उस पर मैं डाल दूँगा, ठीक है, आप लोग वहाँ से देख सकते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा, यहाँ पर आपको दे रखा है एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस एज ऑन, आपको डेट दे रखी है वन एट दो हज़ार बाईस। तो यहाँ पर आप देखेंगे the candidates must have passed matriculation और ten class examination from a recognised board या यूनिवर्सिटी। कहने का मतलब यहाँ पर क्या है कि आपको मतलब आपने हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण कर रखी हो, ठीक है, मतलब यही आपके लिए क्वालिफिकेशन है कि आपने कक्षा दस पास कर लिया हो, ठीक है। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि इसके लिए कंप्यूटर बेस्ड जो आपका एग्ज़ाम होगा, एग्ज़ाम में कितने प्रश्न आएंगे और उन प्रश्नों के लिए हमें कितने मार्क्स मिलेंगे, इन सब के बारे में यहाँ पर हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पर आपको बताया गया है कि आपके सौ प्रश्न आएंगे, ठीक है, और सौ प्रश्न आपके सौ नंबर के होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए पार्ट वन में आपको रखा है जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, मतलब आपके एग्ज़ाम में रीजनिंग के पच्चीस प्रश्न आएंगे और जिसके जो पच्चीस नंबर के होंगे। इसी प्रकार से आपका पार्ट बी है जनरल नॉलेज और जनरल अवेयरनेस, इसके भी आपके एग्ज़ाम में पच्चीस प्रश्न आएंगे और जिसके लिए आपको पच्चीस नंबर मिलेंगे। पार्ट सी में आपका है एलिमेंट्री मैथमेटिक्स, मतलब आपके एग्ज़ाम में गणित के प्रश्न पूछे जाएंगे, पच्चीस प्रश्न पच्चीस नंबर। और पार्ट डी आपका है आपको चाहे हिंदी या इंग्लिश, इनमें से आपको कोई एक लैंग्वेज मतलब चूज करनी है, मतलब यहाँ पर आपको या तो हिंदी मतलब सब्जेक्ट के रूप में लेनी है या इंग्लिश सब्जेक्ट के रूप में, उसमें से आपको पच्चीस प्रश्न देखने को मिलेंगे और जिसके लिए पच्चीस नंबर। तो कुल मिलाकर सौ नंबर के मतलब क्वेश्चन होगा और जिसमें आपको नब्बे मिनट का समय मिलेगा, ठीक है। और ये कैसा होगा, ये पेपर आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, मतलब कंप्यूटर से आपका ये वाला पेपर होगा। तो यहाँ पर आप लोगों ने इसके बारे में ये समझा है कि कितने नंबर का कौन सा सब्जेक्ट आने वाला है, ठीक है। इसके बाद आपको आगे यहाँ पर बताया गया है कि आपका ऑब्जेक्टिव पेपर होगा, ठीक है, और हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में आपको मिल सकता है आराम से। यहाँ पर आप पढ़ेंगे अगला पॉइंट तो आपको बताया गया है कि there will be negative marking of zero point two five marks for each every wrong answer. कहने का मतलब यहाँ पर ये हो रहा है कि प्रत्येक गलत उत्तर के लिए माइनस में आपका कट जाएगा ज़ीरो पॉइंट टू फाइव मार्क्स, मतलब एक बटा चार की क्या है, निगेटिव मार्किंग भी है। इस बात को भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो चलिए इसके बाद में अगर आगे भी कुछ चीज़ें हैं तो उनको भी हम लोग यहाँ पर देखते हैं।
तो यहाँ पर हम लोग बात करेंगे अब फिजिकल इफ़िशियंसी टेस्ट मतलब पीईटी के बारे में कि इसमें आपका क्या क्या रेस कितनी होगी। तो रेस के बारे में अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर पाँच किलोमीटर इन चौबीस मिनट। देखिए ये मेल का आपको रखा है कि चौबीस मिनट में पाँच किलोमीटर आपको दौड़ना है, ठीक है। और यहाँ पर आपको फीमेल का रखा है, फीमेल में आपसे कहा गया है कि सोलह सौ मीटर आपका है इन साढ़े आठ मिनट में। और यहाँ पर आप देखिए for candidates other than those belonging to Ladakh region, ठीक है। तो जो लद्दाख रीजन के अलावा वाले हैं, ठीक, उनके लिए बात कही गई है। और यहाँ पर क्या रखा है एक पॉइंट छः किलोमीटर इन साढ़े छः मिनट में। और यहाँ पर आपका फीमेल के लिए आठ सौ मीटर चार मिनट में। ये किसके लिए है? For candidates of Ladakh region. Ladakh region के लिए तो आपका इतना है जो आपके नीचे लाइन लिखी है, और जो लद्दाख रीजन से अलग हटकर हैं तो उनके लिए आपको ये ऊपर दे रखा है कि पाँच किलोमीटर चौबीस मिनट में और सोलह सौ मीटर आपका साढ़े आठ मिनट में फीमेल के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपने देख लिया कि रनिंग भी आपको कितनी चाहिए। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि इसके लिए हमारी हाइट वगैरह जो है वो कितनी होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप लोग देखिएगा, आपको बताया गया है फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट मतलब पीएसटी। तो पीएसटी यहाँ पर देखिए हाइट के बारे में आपको बताया गया है, मेल की हाइट होनी चाहिए 170 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए हाइट होनी चाहिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर। तो यहाँ पर भी आप लोग आराम से देख सकते हैं, ठीक है, मेल के लिए 170 सेंटीमीटर और फीमेल के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देखिएगा, इसके बाद में आपको बताया गया है चेस्ट की बात की गई यहाँ पर है, male candidate should have following standards of chest measurement. मतलब जो मेल कैंडिडेट है उनके लिए यहाँ पर बताया गया है कि अनएक्सपेंडेड मतलब 80 सेंटीमीटर, मतलब क्या यहाँ पर है कि आपका चेस्ट जो है वो 80 सेंटीमीटर होना चाहिए और मिनिमम एक्सपेंशन कितना है 5 सेंटीमीटर, मतलब आपका चेस्ट जो है फुल भी जाए, ठीक है। तो इस टाइप से यहाँ पर आपको बताया गया है, ठीक है। तो ये चेस्ट के बारे में आपने यहाँ पर देख लिया है और इसके बाद वेट के बारे में भी आपको यहाँ पर दे रखा है, ठीक है। फिर बहुत सारे आपको यहाँ पर बहुत चीज़ों के बारे में आपको यहाँ पर बताया गया है। मैंने आपको मेन मेन चीज़ें थी वो आपको मैंने यहाँ पर बताई हैं। तो इस प्रकार से इसके बारे में हम लोगों ने जो मेन मेन चीज़ें थी वो हमने सब समझ ली हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आप लोग इससे कुछ ना कुछ सीख पाए होंगे। तो अब आप लोग सुन लीजिएगा कि इस चैनल पर आपको SSC GD के लिए तैयारी को स्टार्ट किया जाएगा, ठीक है। एक दिन में आपको यहाँ से वीडियो मिलना स्टार्ट हो जाएंगे, ठीक है। तो अगर आप लोग इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इसके साथ साथ में आप लोग बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। ये जो आपका नोटिफिकेशन है इसकी पीडीएफ आपको Telegram चैनल पर मिल जाएगी और उसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।